हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि क्लास को और ऑब्जेक्ट को कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, क्लास को और ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मुझे एक क्लास बनानी पड़ेगी। ठीक है, मैं अकाउंट नेम की क्लास बना रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा क्लास। ठीक है, फिर यहाँ पर मैं अकाउंट अंडरस्कोर नंबर इस तरीके से क्लास का नेम दे रहा हूँ। ये मेरा क्लास का नेम है। फिर मैं यहाँ पर करली ब्रेसेस लगाऊंगा और फिर इन करली ब्रेसेस को यहाँ पर क्लोज कर दूंगा। ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ लिखूंगा पब्लिक। अब देखिए पब्लिक के लिख रहा हूँ, पब्लिक इसलिए लिख रहा हूँ ताकि जो हमारे ऑब्जेक्ट हैं वो हमारे वेरिएबल्स को और हमारे मेथड्स को एक्सेस कर सकें। देखिए पब्लिक आपने ये लिखा, उसके नीचे जितना भी कोड आप लिखेंगे, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, ये सब का सब पब्लिक हो जाएगा, मतलब उसको ऑब्जेक्ट ईजिली एक्सेस कर पाएंगे। अब पब्लिक के साथ आपके प्रोटेक्टेड और आपके प्राइवेट भी होते हैं। प्रोटेक्टेड प्राइवेट की बात हम बाद में करेंगे, अभी पब्लिक की बात समझते हैं। पब्लिक मतलब जो पब्लिक के लिए अवेलेबल हो, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए अवेलेबल होगा जो भी इस कोड के अंदर आएगा, चाहे वो वेरिएबल हो चाहे वो आपके मेथड्स हों। ठीक है, फिर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सबसे पहले तो एक अकाउंट का नंबर ले लेता हूँ, अकाउंट नंबर। ठीक है, फिर मैं एक बैलेंस की इंफॉर्मेशन ले लूँगा। ठीक है, फिर मैं यहाँ पर लेता हूँ इंटरेस्ट। ये तीन चीज़ें मैंने यहाँ पर ली। अब देखिए मैं यहाँ पर मेथड्स भी क्रिएट करूँगा। अब पब्लिक के अंदर ही है, ठीक है, यहाँ पर, और जो मेथड्स हैं वो भी पब्लिक के अंदर ही हैं। यहाँ पर मैंने एक मेथड बनाया, मेथड का नेम दे रहा हूँ मैं इंटरेस्ट कैलकुलेटर, इंटरेस्ट कैल। ठीक है, इस तरीके से, जो कि क्या करेगा, आपका इंटरेस्ट को कैलकुलेट करेगा। इसका काम क्या है, सिंपली ये कर देगा, रिटर्न कर देगा बैलेंस इनटू इंटरेस्ट। ठीक है, ये आपका रिटर्न कर देगा सिंपली। ठीक हो गया, ये मैंने मेथड बनाया। अब देखिए इसके हिसाब से मुझे अब ऑब्जेक्ट्स बनाने हैं इस क्लास के हिसाब से। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए सबसे पहले पहले मैं क्या करूँगा, वॉइड मेन, ठीक है, इसके अंदर आया मैं, यहाँ पर लिखा मैंने अकाउंट नंबर, यही मैंने क्लास का नेम दे दिया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट का नेम दूंगा, मैंने दूंगा A C one account number one comma A C two account number two. मैंने दो अकाउंट यहाँ पर क्रिएट करना चाहता हूँ मैं, ए सी वन और ए सी टू। अब देखिए ये किस तरह से लिखा हुआ है, जैसे हम लिखते हैं इंट एक्स, उसी तरह से लिखा हुआ है। हम लोग ये बताते हैं कि एक्स क्या है, एक वेरिएबल का नेम है जो कि किस टाइप का है, इंटीजर टाइप का है। उसी तरह से ए सी वन क्या है, एक ऑब्जेक्ट है जो कि किस टाइप का है, अकाउंट नंबर टाइप का है। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि क्लास क्या होती है, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप होता है। ठीक है, अब देखिए हमारे पास कंट्रोल भी होता है कि हम कौन से डाटा को एक्सेस करवाना चाहते हैं, कौन से डाटा को एक्सेस नहीं करवाना चाहते हैं। ठीक है, अभी हम सिर्फ पब्लिक के बारे में सीख रहे हैं, फिर हम प्रोटेक्टेड और प्राइवेट के बारे में भी सीखेंगे, जिससे हम कंट्रोल कर सकते हैं कि ये डाटा हमें नहीं शो कराना है, ये डाटा हमें नहीं शो कराना है, या ये मेथड हमें शो नहीं कराना है, या कुछ मेथड हमें शो कराने हैं, कुछ मेथड शो नहीं करवाने हैं। ठीक है, क्रिएट तो कर लिए अपने ऑब्जेक्ट्स, अब मुझे क्या करना है, इन ऑब्जेक्ट को एक्सेस करना है। ठीक है, अब ये ऑब्जेक्ट एक्सेस क्या करेंगे, अकाउंट नंबर, बैलेंस या इंटरेस्ट। ठीक है, तो मैं मुझे किसकी ज़रूरत है, यहाँ पर बैलेंस और इंटरेस्ट की ज़रूरत है। अगर मैं अकाउंट ए सी वन अकाउंट में क्या करता हूँ, अकाउंट का नंबर डलवाता हूँ। तो यहाँ पर ए सी अंडरस्कोर नंबर डलवाया मैंने। ये ए सी वन क्या करेगा, अकाउंट वन का ये अकाउंट नंबर है, यहाँ पर मैं कोई नंबर दे दूंगा four nine six four nine five nine, मैंने एक नंबर दे दिया, ठीक है। अब ये ए सी वन क्या करना चाह रहा है, बैलेंस को एक्सेस करना चाह रहा है, तो ये क्या करेगा, यहाँ पर बैलेंस को एक्सेस कर लेगा। बैलेंस यहाँ पर मैंने दे दिया फाइव थाउजेंड, ये इसका बैलेंस है, ठीक है। अब ए सी वन इंटरेस्ट देखना चाहता है, इंटरेस्ट कितना इसको मिल रहा है, इंटरेस्ट का इन्फॉर्मेशन देना चाहता है, इंटरेस्ट इसको चाहिए नाइन परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर अब ये क्या कर सकता है, अपने इंटरेस्ट को कैलकुलेट भी करा सकता है। तो उसके लिए मेथड को किस तरह से कॉल करेगा, ठीक है। तो ये देखिए, अगर मैं प्रिंट करवाना चाहूँ आउटपुट को, तो यहाँ पर लिखूंगा सी आउट और यहाँ A C one dot interest calculator, interest cal लिख दिया, ठीक है, मैंने शॉर्ट में लिख दिया, आप समझ गए होंगे, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर कॉल करवा लूँगा, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। तो ये इसने क्या करा, अकाउंट वन ने अपने वैल्यू भी सेट कर ली और यहाँ पर मेथड्स को भी कॉल कर लिया। और प्रिंट होके क्या आएगा, यहाँ पर फाइव थाउजेंड इंटू नाइन, ठीक है, ये परसेंट आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा। इसी तरह से क्या कर सकता है आपका अकाउंट टू है जो ए सी टू, ये भी अपनी वैल्यू को यहाँ पर एक्सेस कर सकता है। A C two dot account number, ठीक है, अकाउंट नंबर दिया इसने फोर नाइन टू नाइन सिक्स, ठीक है, ये इसने अकाउंट नंबर दिया और ये इसका बैलेंस दिया इसने, यहाँ पर डॉट आएगा, डॉट ऑपरेटर बैलेंस, और बैलेंस यहाँ पर इसने लिखा टेन थाउजेंड और ए सी टू है, ठीक है, ए सी टू, ए सी टू और डॉट लगाया और यहाँ पर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इसको मिल रहा है टेन परसेंट इंटरेस्ट, ठीक है। और ये भी क्या कर सकता है, अपने मेथड्स को कॉल करा सकता है, जैसे A C two dot interest call, ठीक है, ये क्या करेगा, इंटरेस्ट को कैलकुलेट करके आपको दे देगा, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर मैं सी आउट करवा लेता हूँ, इसको प्रिंट करवा लेता हूँ सी आउट इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए किस तरह से मेमोरी में एलोकेट होंगे, ये देख लेते हैं हम, ये देख लेते हैं हम। तो देखिए मेमोरी क्या होगी, सबसे पहले यहाँ पर मैंने ए सी वन बनाया, ठीक है, यहाँ पर मैंने ए सी टू बनाया, ठीक है, अकाउंट टू बनाया। तो यहाँ पर दो पैरामीटर्स, यहाँ पर तीन पैरामीटर्स हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर अकाउंट नंबर जो कि हमारा चार बाइट लेगा, ठीक है, बैलेंस हमारा चार बाइट लेगा, इंटरेस्ट हमारा चार बाइट लेगा, तो चार चार आठ चार बारह बाइट। तो ये अकाउंट ए सी वन कितनी इन्फॉर्मेशन, कितना डाटा लेगा, कितना साइज लेगा, बारह बाइट का ये साइज ले लेगा टोटल। ये भी हमारा बारह बाइट का साइज ले लेगा। अब देखिए मेथड कोई मेथड क्या करता है, कोई भी स्पेस नहीं लेता है, सिर्फ जो आपके वेरिएबल्स होते हैं वही आपका स्पेस लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अकाउंट नंबर हो गया, ठीक है, बैलेंस हो गया और इंटरेस्ट हो गया, ठीक है। उसी तरह से यहाँ भी होगा अकाउंट नंबर, बैलेंस और इंटरेस्ट, ठीक है, दोनों के दोनों की बारह बाइट की जगह ले लेंगे। अब देखिए जो मेथड होते हैं वो कैसे कॉल होते हैं, देखिए हमारा जैसे कि इस तरीके से एक्टिवेशन रिकॉर्ड है, ठीक है, यहाँ पर आपका मेन होगा, ठीक है, मेन आपका यहाँ पर होगा, ठीक है, और जो मेथड है आपका इंटरेस्ट कैल वो यहाँ पर होगा आपका इंटरेस्ट कैलकुलेटर, और ये आपका स्टैक हो गया, ठीक है, ये पर आपका हीप हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्टैक में क्या होगा, स्टैक में आपका जो ए सी वन है वो अपनी जगह ले लेगा, ठीक है, तीन वेरिएबल्स के साथ। ए सी टू होगा ये अपनी जगह ले लेगा तीन वेरिएबल के साथ। और देखिए जब भी ए सी वन इंटरेस्ट कॉल को कॉल करेगा तो यहाँ पर ये कॉल हो जाएगा, और ए सी टू जब कॉल होगा तो यहाँ पर ये कॉल हो जाएगा। ये ए सी वन और ए सी टू क्या करेंगे, सिर्फ अपने वेरिएबल को स्टोर करके रखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप क्लास को क्रिएट कर सकते हैं और इस तरह से आप ऑब्जेक्ट से क्या कर सकते हैं, क्लास के वेरिएबल को और उसके मेथड्स को कॉल करवा सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, सिंपल एक क्लास बनाई है और उसके ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं। तो यहाँ पर देखिए कि करके चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक क्लास बनाई, ठीक है, क्लास का सी आपका स्मॉल होगा, ठीक हो गया। फिर मैंने यहाँ पर क्लास का नेम दिया है जिसमें कैपिटल होगा सी, ठीक है, चैनल नेम से मैंने बनाया है, ठीक है। और यहाँ पर ये मैंने क्या किया है, एक्सेस स्पेसिफायर दिया है। एक्सेस स्पेसिफायर ये बताता है कि ये वैल्यू एक्सेस होंगी या नहीं। जैसे पब्लिक है तो ये एक्सेस हो जाएंगी। ये क्या है आपका एक्सेस स्पेसिफायर, एक्सेस स्पेसिफायर। फिर आपके क्या आते हैं, जैसे ओनर और चैनल, ये आपका क्या है, डाटा मेंबर है। क्या है, डाटा मेंबर, जैसे टेक्निकल टर्म में इनको डाटा मेंबर्स कहते हैं। फिर ये आपका आ गया, मैंने एक फंक्शन बनाया है, ठीक है, आप इसे मेथड्स भी कह सकते हैं, फंक्शन भी कह सकते हैं। मैं कैसे कहता हूँ, फंक्शन मेंबर्स या मेथड मेंबर, ठीक हो गया। इसमें मैंने सिंपल क्या प्रिंट करवाया है, जो चैनल का नेम आएगा, फिर YouTube channel owner name is owner का नेम आएगा, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है। ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का सबसे सिंपल रूल क्या है, सबसे पहले आप क्लास का नेम लिखेंगे, फिर आप कोई भी ऑब्जेक्ट का नेम दे सकते हैं। मैंने ओ बी जे वन दिया है, ओ बी जे टू भी दे सकते हैं हम, जो आपको नेम अच्छा लगे वो आप दे सकते हैं, ठीक है, लेकिन मीनिंगफुल होना चाहिए। जैसे ओ बी जे वन से पता चल रहा है ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट वन ओनर, ओनर का नेम क्या है, विजय है, और चैनल का नेम क्या डाल रखा है मैंने, CS Geeks डाल रखा है। और यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, जो हमारे डाटा मेंबर हैं उन दोनों को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, दोनों डाटा मेंबर्स को। और फिर मैंने यहाँ पर क्या किया है, जो अपने ऑब्जेक्ट वन से प्रिंट नेम को कॉल करवाया है, मतलब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक्सेस, यहाँ पर जो हमारा फंक्शन मेंबर है, ठीक है, उसको मैं यहाँ पर कॉल करवा रहा हूँ, ठीक हो गया, उसको एक्सेस करवा रहा हूँ। तो ये मुझे आउटपुट क्या प्रिंट करके देगा, तो यहाँ पर देखिए अगर मैं इसको रन करता हूँ तो ये मुझे आउटपुट देगा C S Geeks YouTube channel owner name is Vijay, ठीक है, इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है। अब इसी तरीके से मैं मल्टीपल ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे यहाँ पर मैंने कॉमा लिखा, यहाँ पर मैंने लिखा ओ वी जे टू, ठीक है, तो मेरा ऑब्जेक्ट टू क्रिएट हो जाएगा। अब ऑब्जेक्ट वन और ऑब्जेक्ट टू के अलग अलग प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट टू को ओनर का नेम दिया, चैनल का नेम दिया और फिर मैंने इसको यहाँ पर प्रिंट करवा दिया, ठीक है। अब देखिए ऑब्जेक्ट टू के पास भी अपने क्या होंगे, अपनी खुद की इन्फॉर्मेशन होगी, जैसे विजय ओनर, ऑब्जेक्ट टू का ओनर क्या है, विजय है, ठीक है। ये हमारा सेकंड चैनल है CS Geeks 2.0, अगर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, जहाँ पर मैं आपको बीटेक के वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं या इंटरव्यू में जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए अगर मैं इसको रन करता हूँ तो मेरे पास अब दो आउटपुट आएंगे, पहला आएगा CS Geeks का और दूसरा आएगा CS Geeks 2.0 का। तो यहाँ पर देखिए मैंने नेक्स्ट लाइन नहीं दी है आउटपुट में, इसलिए मेरा क्या कर रहा है यहाँ पर ये सेम लिखा हुआ है CS Geeks YouTube channel owner Vijay, फिर आ रहा है CS Geeks YouTube channel owner name is Vijay, ठीक है। इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स मैंने यहाँ पर बनाए। तो आज हमने समझा क्लास के बारे में, आज हमने समझा ऑब्जेक्ट्स के बारे में। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you watching, good bye, take care.